ठीक है, गुड इवनिंग, कैसे हो आप लोग? चलो अ, देखते हैं कल क्या हो सकता है। कल Expiry डे है, आज तो फिर निफ्टी का एक्सपायरी बड़ा ज़बरदस्त गया होगा आप लोगों का। अम, ये बिटकॉइन का चार्ट क्यों खुल गया, इसको बंद कर देते हैं। यस, तो अ, आज मैं डिस्कस कर लेता हूँ कि कल हमने क्या-क्या डिस्कस किया था एंड आज क्या-क्या हुआ है। ठीक है, अ, फिर निफ्टी का मैंने आपको ये वाला दिया था chart, let me zoom in. तो आप देख सकते हो कि <laughs> जो मैंने पॉइंट्स बताए थे फिन निफ्टी पे, अगर आप उसी के साथ बरकरार रहते तो आपको कितना अच्छा प्रॉफिट होता। ठीक है, बट वो आपके ऊपर है, आपको करना है नहीं करना है। बट मैं जो analysis देता हूँ उसको फॉलो करो, क्योंकि इतने साल का एक्सपीरियंस है तो technical analysis काम करता है। फिन निफ्टी में आज देख सकते हो खुलने के बाद मार्केट ऊपर गया, जो लाइन मैंने कल बना के दिया था रिजेक्ट होके एग्जैक्टली वही लाइन तक यहाँ पे आ गया है। ठीक है, फिर ऊपर गया, वापस रिजेक्शन मिला इसको, एंड then अब मैं आपको ट्रेड्स बताता हूँ आप क्या-क्या ले सकते थे। एक तो आप ये जो इनगॉल्फिंग कैंडल है इस पर आप एक शॉर्ट ले सकते थे या पुट ले सकते थे। आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए था ये वाला जो ट्रेंड लाइन है इसके ऊपर, या फिर ये जो कैंडल का हाई है इसके ऊपर। ठीक है, क्योंकि इसके ऊपर चला जाता है तो फिर आपका ट्रेड ही बेकार हो गया, you should not be in the trade any more. And आपका टेक प्रॉफिट एग्जैक्टली होना चाहिए था ये वाला लेवल, ये वाला जो नीचे वाला लाइन है जो मैंने आपको दिया था ये वाला। तो आप देख सकते हो ऑलमोस्ट हंड्रेड पॉइंट्स के आसपास फिन निफ्टी का ट्रेड है। बहुत ही अच्छा ट्रेड होता क्योंकि Expiry डे में आपको बहुत फास्ट मोमेंटम मिला। सेकंड ट्रेड आपका क्वाइट ईजी था, मार्केट पूरा ये रेंज में काफ़ी देर से कंसोलिडेट किया एंड जैसे ही ये ट्रेंड लाइन जो मैंने ड्रॉ करके दिया था, मैं यहाँ पे ट्रेड नहीं लेता, more safe trade was this. यहाँ से फिर मैं पीडीसी तक का ट्रेड ले सकता था और एक, ठीक है, बट मोस्टली थर्टीन थर्टी के बाद अगर आप ट्रेड में घुस रहे हो on an expiry day, it is generally very risky. But मैं आज दिन का एक ही ट्रेड लेता एंड फिर यहाँ से यहाँ तक इसको बंद कर दिया होता। ठीक है, हीरो टू ज़ीरो की ज़रूरत नहीं है, कितना अच्छा प्रॉफिट कमा सकते थे आप इससे, सोचो। ठीक है, तो technical analysis बहुत इंपॉर्टेंट है। जो लोग बोलते हैं कि technical analysis important नहीं है, आप एल्गो लगा लो, उनको technical analysis आता नहीं है इसीलिए बोलते हैं, उनकी कोई गलती नहीं है। अम, तो <laughs> हम लोग ज़्यादा गाली नहीं देंगे उनको, बट प्रॉब्लम है कि आप लोगों को uh, गलत रास्ता दिखाते हैं वो लोग, which is not good, which I don't like also. ठीक है, banknifty का देखो, मैंने सेम पैटर्न आपको बताया था, uh, ये वाला बड़ा वाला पैटर्न। इतने साल से ये सब चीज़ देख रहा हूँ तो ये सब क्वाइट ईजीली आ जाएगा। मैं आपको कोर्स में इससे बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट पैटर्न्स दिखा के आपको सिखाऊंगा कि आपको चीज़ें बहुत ज़्यादा इजी लगेंगी सडनली। ठीक है, मैं ऑलरेडी कोर्स रिकॉर्डिंग स्टेजेस में हूँ तो मुझे एक अच्छा फीलिंग आ रहा है कि बहुत अच्छा होने वाला है कोर्स। Maybe I am covering almost everything जो जो पॉसिबल है, बट इनिशियली हम लोग जल्दी रिलीज़ कर देंगे, उसके बाद हम लोग धीरे धीरे उसमें स्लॉट्स ऐड करते जाएंगे क्योंकि मटेरियल तो बहुत ही ज़्यादा है। banknifty का आप देख लो गाइज, यहाँ से मैंने जो आपको दिया था शूटिंग स्टार कैंडल बना, वहाँ से आप शॉर्ट कर सकते थे पूरा बॉटम तक, बॉटम ऑफ द कैंडल तक शॉर्ट कर सकते थे। यहाँ तक क्यों शॉर्ट करना चाहिए था आपको, क्योंकि आपका पीडीसी भी यहाँ पे अलाइन हो रहा है। यहाँ पे आपको ट्रेड बंद करना पड़ेगा क्योंकि पीडीसी के पास मोस्टली कंसोलिडेशन या फिर बाउंस आता है। आप देख सकते हो मार्केट बहुत देर तक पीडीसी के आसपास रेंज किया एंड then फिर जब वापस ये रेंज तोड़ता है आप फिर और एक शॉट ले सकते थे यहाँ से, ठीक है। एंड uh, ये वाला शॉट लेना नहीं चाहिए था बिकॉज कुछ भी हो सकता था, फेक आउट भी हो सकता था। जब तक कंफर्म ट्रेड नहीं आप मत लिया करो, बट मैं लेता क्योंकि ये जो लाइन है आप देख रहे हो, कल का जो पिवोट लाइन मैंने आपको ड्रॉ करके दिया था वो यहाँ पे ब्रेक हुआ था। एंड जैसे ही ब्रेक होता है मार्केट थोड़ा बहुत मोमेंटम करता है, ज़्यादा पॉइंट आपको मिलता नहीं, बट स्कैल्पिंग वाइज ये बहुत अच्छा होता है। यू कैन सी कि थर्टीन फिफ्टी सेम जो फिन निफ्टी का हुआ, उसके बाद आप देख सकते हो कि मार्केट स्ट्रक्चर चेंज हो गया था, तो आपको ट्रेड क्वाइट इजीली बंद कर देते आप। अगर वन मिनट में जाके देखते हो तो it was quite easily you could have predicted this, क्योंकि हम लोग तब से लोअर हाइज लोअर लोज बना रहे थे। यहाँ पे पहली बार हमने हायर हाइज बनाया, तो uh, यहाँ पे तो मैं ट्रेड लेता नहीं क्योंकि मेरा लिमिट uh, ट्रेड का ये होता, क्योंकि ये मेरा पिवोट है। जैसे ही पिवोट के ऊपर जाता है uh, वापस मार्केट नीचे आता है। You can draw lot of things, there many ways to trade this. तो सप्लाई डिमांड मार्क करना इसमें इंपॉर्टेंट है, तो एक बार वो आप मार्क कर लेते, uh, बहुत क्लियरली दिख रहा है सप्लाई डिमांड कहाँ पे है, मैं दिखाऊंगा नहीं आपको। बट देन अगर आप वो भी नहीं करते तो आप बस uh, ये लाइन के ऊपर जब मार्केट वापस जाता ऊपर तो आप ट्रेड इनिशिएट कर सकते थे somewhere on this candle, and आपका टारगेट वही होता क्योंकि जो मॉर्निंग में कंसोलिडेशन रेंज हुआ था वही आपका दिन का रेजिस्टेंस बन गया, ठीक है। banknifty काफ़ी टेक्निकल है, तो उसको अगर आप technical analysis के साथ ट्रेड करोगे तो I think it is quite easy to manage. जो भी होता है, जिन लोगों को समझ में नहीं आता ट्रेडिंग वो लोग ही बोलते हैं कि मार्केट बहुत वॉलेटाइल है, मोमेंटम बहुत ज़्यादा है, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा वगैरह वगैरह फलाना चीज़ें, ठीक है। तो आई थिंक कि ये वाला पैटर्न अभी और ज़्यादा मैटर नहीं करता है, बट फिर भी मैं ये ड्राइंग्स तो हटाऊंगा नहीं। What I can do is कि मैं इसको बस ट्रेंड लाइंस में शिफ्ट कर देता हूँ, मेरे को और ये ग्रुप चाहिए नहीं। एंड uh, <clears throat> ये वाले जो लाइंस हैं इनको अभी हम डॉटेड कर देते हैं, क्योंकि कल जो ये वाला पिवट भी है इसको डिलीट कर देते हैं, क्योंकि ये पीडीसी के साथ मैच कर ही रहा है हमारा आज का, तो मुझे ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो चलो कल का देखते हैं गाइस, हमारा ट्रेंड लाइन ऑन नहीं है शायद, let's see, yes trend line is on, मैंने हाँ अभी ऑन हुआ, ओके। तो फिर ट्रेंड लाइंस की अगर बात करेंगे तो फिर ये वाला जो लाइन मैंने आपको कल बना के दिया था analysis में, आपको याद होगा, आप देख सकते हो कि मार्केट ये वाले लाइन को बहुत अच्छे से रिस्पेक्ट कर रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब कि बायर्स अभी बहुत थोड़ा बहुत भी इंटरेस्टेड हैं, बट अगर आज की बात करेंगे तो लोगों के स्टॉप लॉसेस होंगे। I think expiry के लिए लोगों ने कैरी फॉरवर्ड किया होगा ये होप करके कि मार्केट शायद नीचे गिर जाएगा कल। तो अभी अगर इतने दिन से आप मार्केट देखोगे, चलो मैं पैटर्न analysis बाद में बोलता हूँ, पहले हम लोग ट्रेड डिसाइड कर लेते हैं। P D P O C important है नहीं कल का, क्योंकि मार्केट काफ़ी बड़े रेंज में है एंड चीज़ें बहुत पास पास है, तो P D P O C अगर हटा भी देंगे तो चलेगा। बट ध्यान रखना कि ये जो पिवोट है हमारा four two eight one nine के आसपास, यहाँ पे अच्छा बहुत रिएक्शन देखने को मिलेगा, ठीक है। आ, मैंने कुछ गलत चीज़ हटा दिया शायद, अच्छा दो P D P O C हैं, सो इसको हटा देते हैं, इसको हटा देते हैं, ठीक है। तो अगर ये होता है तो मैं क्या करता हूँ ना, यहाँ पे या यहाँ पे, I think the best way will, ये वाला छोटा रेजिस्टेंस होने वाला है, I think ये पिवोट अच्छा है, तो इसको हम लोग एक दिन का रेजिस्टेंस लेके चले जाते हैं, क्योंकि शायद ये वाला लेवल कल काम में आ सकता है। अगर मार्केट हमारा यहाँ पे कहीं पे खुलता है तो फिर ये हमारा नो ट्रेडिंग जोन हो सकता है, ठीक है। आ, इस पे ध्यान रखना। इस बार जो वीकली में हम लोग डॉलर का analysis करेंगे वो इम्पॉर्टेंट होने वाला है, तो मेक श्योर कि आप टाइम प्लान करके आना। मे बी मैं सैटरडे को स्ट्रीम करूँगा क्योंकि संडे को मेरे दो तीन काम है, ठीक है। अगर मेरा मार्केट इस जोन के अंदर खुल जाता है, मेरे को कल कुछ नहीं करना है क्योंकि मेरे को पता ही नहीं है यहाँ पे क्या कर सकते हैं हम लोग, राइट। अगर खुल के नीचे जाते हैं ना कंसोलिडेट करके, देन थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होगा। आ, दो तीन चीज़ें आप नोट करना, जो भी पुराने ट्रेंड लाइन्स हैं वहाँ पे अच्छा खासा सपोर्ट मिलता है, ठीक है। तो मार्केट अगर फ्लैट खुलता है यहाँ पे एंड नीचे जाता है, ये वाले ट्रेंड लाइन से सपोर्ट लेके ऊपर आ रहा है, तो फिर आप वो फिफ्टी परसेंट वाला लेवल के हिसाब से आप ट्रेड ले सकते हो यहाँ तक। But four two eight four three से ज़्यादा इसको होल्ड मत करना, क्योंकि यहाँ पे जो लोग हैं वो लोग तो उनको निकालने के लिए शायद मार्केट यहाँ तक जा सकता है, तो ये एक हो जाएगा। कल एक्सपायरी है तो वॉलेटिलिटी भी रहेगा मार्केट में, थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है। अगर इस रेंज में मार्केट फंस गया तो फिर हम लोग ऊपर नीचे शायद होके बंद हो जाएं, जब तक नीचे की तरफ या ऊपर की तरफ मार्केट यहाँ से ऐसे नहीं जाता या फिर यहाँ से ऐसे नहीं जाता, ठीक है। अगर नीचे की तरफ आ रहे होंगे तो रिमेंबर कि मार्केट यहाँ पे खुलना चाहिए आके यहाँ पे कंसोलिडेट करना चाहिए, फिर ब्रेकडाउन होना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो यहाँ पे बहुत सारे सेलर्स एंटर करेंगे, क्योंकि मैंने आपको दो लेवल्स दिए हैं, four two five zero six and four two two three four. ये कल के लिए भी वैलिड है एंड ये बहुत इंपॉर्टेंट लेवल्स होंगे, तो इसको ध्यान में रखना आप, ठीक है। एंड uh, जो रेजिस्टेंस है कल का four two eight four three के साथ ये वाला जो ट्रेंड लाइन ऊपर से आ रही है, इसको कॉम्बो करना। मे बी ट्रेंड लाइन कल ये हो सकता है कि मार्केट जाके कंसोलिडेट करके फिर ऊपर जाए, ट्रेंड लाइन से नीचे आए, पीडीसी से वापस सपोर्ट ले एंड then पूरा दिन ऐसे ऐसे होके बंद हो जाए, ठीक है। <laughs> बहुत सारे सिनेरियोज हैं, मैं आपको ड्रॉ करके दे सकता हूँ, बट वो इतना मैटर नहीं करता अभी। एनीवेज, नीचे का तो हमारा प्लान बहुत ही क्लियर है, बहुत ही सिंपल है, ठीक है। आई थिंक इसको भी नो ट्रेडिंग जोन कर देना चाहिए, क्योंकि आपका थोड़ा बहुत कल उंगली होगा, खुजली होगा, आपको करना पड़ेगा, बट वो आप पे है। अगर आप रिस्क लेना चाहते हो तो फिर आप यहाँ से यहाँ तक ट्रेड ले सकते हो। मैं नहीं लेने वाला, क्योंकि मॉर्निंग आवर्स में मेरा यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन है, यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन है, तो मैं ट्रेड लूँगा भी तो मुझे लगता है वो सक्सेसफुल नहीं होगा। हो सकता है कि मार्केट ऐसे करे बहुत देर तक, तो I don't want to get, मैं चॉप में इंटरेस्टेड नहीं हूँ, क्योंकि मैं Expiry डे में श्योर शॉट्स और अच्छे ट्रेड ढूंढता हूँ ताकि मेरा कैपिटल सेव हो, ठीक है। रिमेंबर कि जितना कैपिटल आप ये टिप की तरह लो, जितना कैपिटल आप सेव करोगे ओवर ट्रेडिंग नहीं करके, जो हमारा चैनल आपको बार बार सिखा रहा है, आप खुद जाके analysis करो कि जो लोग मेरा analysis देख रहे हो उनका ओवर ट्रेडिंग कितना कम हो गया है, है ना। ग्रुप में आप, डिस्कॉर्ड में आप ए एम एस भी करके एक दूसरे से बात करके पूरा दिन ट्रेड कर रहे हो, तो I am very proud of you guys and I surely know कि मेरा कोर्स करने के बाद आप अच्छा ट्रेडर बन जाओगे, ये गारंटी है मेरा। सो ओवर ट्रेडिंग मत करना, कुछ भी हो सकता है मार्केट का सिनेरियो कल, uh, ठीक है। बट रिमेंबर कि हमारा जो पीडीसी है कल का डिसाइडिंग फैक्टर होगा, क्योंकि मार्केट uh, अगर गैप डाउन खुलता है तो ये हमारा सबसे बड़ा रेजिस्टेंस होगा एंड 506 एंड 234 हमारे सबसे बड़े सपोर्ट होंगे, ठीक है। हो सकता है कि मार्केट मॉर्निंग टाइम में खुल के बड़ा सा कैंडल बना दे एंड पूरा टाइम ये जोन के अंदर कंसोलिडेट होके बंद हो जाए, ये भी एक पॉसिबिलिटी है। अगर मार्केट ऊपर की तरफ जाता है तो मुझे ज़्यादा मोमेंटम लगता नहीं है होगा, इंटरेस्टेड भी नहीं होऊँगा मैं आज, क्योंकि बहुत सारे रेजिस्टेंस हैं मार्केट में ऊपर की तरफ जो कल एक्ट करेंगे एंड आज जो सेलर्स पुश करके लाए मार्केट को वो इतना जल्दी गिव अप नहीं करने वाले, ठीक है। तो आई थिंक कि इतना analysis काफ़ी है। ऊपर की तरफ 843 एंड forty three thousand का जो होल नंबर है वो हमारा अभी भी है। नीचे रिमेंबर forty two five hundred एक होल नंबर है एंड डे का सपोर्ट भी है यहाँ पे, plus four two two three four, ठीक है। ये चार नंबर्स आप याद रखना। मैं एक्चुअली एक सिस्टम बना रहा हूँ वेबसाइट का डैशबोर्ड में, ताकि आपको ये सब चीज़ें डायरेक्टली वेबसाइट में लॉगिन करके मिल जाए, आपको थोड़ा सा इजी हो जाएगा फिर मेरे एब्सेंस में ट्रेड करना। बट चलो एक बार पैटर्न analysis कर लेते हैं, मार्केट क्या कर रहा है, क्या करना चाहता है।
सो पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में अगर हम लोग देखेंगे, अभी तक हम लोग हायर हाइज हायर लोज के पैटर्न में घुसे हुए हैं। हाँ, ये हो सकता है कि ये वाला जो पैरेलल चैनल है ये आज ब्रेक डाउन किया है। So this is one one concern and आप देख सकते हो कि मार्केट उसको टेस्ट करके नीचे जाने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। तो इस इस Technical analysis के लॉजिक के हिसाब से अगर आप बी टी एस टी लेते हो तब मतलब भी बनता है कि हमारा रिजेक्ट करके आ रहा है तो फिर हो सकता है कि मार्केट यहाँ पे खुले कि यहाँ पे खुले तो मेरे को थोड़ा बहुत प्रॉफिट हो जाएगा, है ना। बट रिस्क कितना है देखो, क्योंकि यहाँ पे भी सपोर्ट है एंड ऊपर भी रेजिस्टेंस है। मार्केट अगर फ्लैट खुल गया तो फिर आपका कोई फ़ायदा होगा नहीं एंड लॉस में दिखाएगा अकाउंट, राइट। तो बी टी एस टी <laughs> बहुत सारे वेज हैं, but this is one of the ways, ठीक है। uh, इसके साथ मैं ट्रेंड लाइन ऑन कर देता हूँ, क्योंकि जब हम रेंज बड़ा analysis करते हैं ना, हमारे पास ट्रेंड लाइन्स होने चाहिए। ऊपर का ट्रेंड लाइन आप देखो जो आ रही है, ये अभी भी कल का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट ट्रेंड लाइन रहेगा अगर मार्केट ऊपर की तरफ जाता है तो। ये वाला ट्रेंड लाइन और इतना मैटर नहीं करेगा बिकॉज ये ऑलरेडी तीन बार टैप हो चुका है एंड कंटिन्यूसली मार्केट नीचे की तरफ पुश हो रहा है। मैं आपको जूम इन करके दिखा देता हूँ। यू कैन सी कि अगर मैं इसमें एलिप्स टूल यूज़ करूँ तो, या सर्कल टूल यूज़ करते हैं तो यू कैन सी कि this is one of the taps. Let's say इसको ब्लैक कर देते हैं हम लोग। uh, ये वाला एक टैप हो गया, ये वाला एक टैप हो गया एंड ये वाला एक टैप हो गया। इसको पता नहीं मैंने क्यों यहाँ पे बना दिया, <laughs> इसको शिफ्ट करते हैं। यस, तो ये ट्रेंड लाइन का ऊपर की तरफ तीन टैप्स ऑलरेडी हो चुके हैं एंड मार्केट ऑलरेडी नीचे आ रहा है। यहाँ पे आपको थोड़ा स्ट्रक्चर पे ध्यान देना पड़ेगा, ठीक है। स्ट्रक्चर पे ध्यान दोगे तो थोड़ा सा आपको फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि बिगर टाइम फ्रेम्स में अगर आप देखोगे, अभी तक देखोगे तो ये वाला पिवोट जहाँ पे आज मार्केट बंद हुआ है, उसके बाद ये वाला पिवोट, ठीक है, four two four eight five वाला, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये मार्केट स्ट्रक्चर डिफाइन करके रखेंगे। इनिशियल मार्केट स्ट्रक्चर आज देख, आप देखोगे तो वो टूट गया है क्योंकि लास्ट लो हमारा ये था, करेक्ट। ये एक लो, ये एक लो, आपको समझ में नहीं आ रहा होगा क्योंकि आप लोग पैटर्न एनालिसिस जानते नहीं हो, बट मैं हाइकिन आशी कर देता हूँ। अभी देखो सडनली <laughs> कितना क्लियर हो गया सब। मैं वापस आपको दिखाता हूँ। यस, तो यू कैन सी कि हमारा जो लास्ट लो था विच वाज दिस, वो आज ब्रेक हुआ है, ठीक है। मार्केट स्ट्रक्चर का फर्स्ट ब्रेक आपको देखने को मिलेगा। अभी मार्केट का क्या काम है, जाके एक लोअर हाई बनाना, ठीक है, उसके बाद नीचे आना। मैं इसमें डिटेल्स में आपको ज़्यादा बताना नहीं चाहता, मैं प्रोटेक्ट करूँगा सब information, but shorted time frame में यू कैन सी कि there is a market structure break. हो सकता है कि ये नेक्स्ट पिवोट तक इसको टेस्ट करने आए, ठीक है। This can be one possibility. तो यही वाला पैटर्न मेरे को आपको दिखाना था। आप बाकी जगह पे भी ये पैटर्न देख सकते हो, बैक टेस्ट कर सकते हो।
But this is one thing which you need to be aware of. ठीक है, बहुत ज़्यादा इन्फो दे दिया, इससे ज़्यादा इन्फो दूंगा तो आप कंफ्यूज हो जाओगे क्या करना है। बट ये पैरेलल चैनल कल बना के रखना, देखना कि चैनल के अंदर घुसता है कि नहीं। एंड जो पिवोट्स मैंने मार्क करके दिए उसको याद रखना कि उसको थोड़ा हाईलाइट करके आप अपने चार्ट में डालना, कल आपको उसका रिएक्शन दिखेगा। ठीक है, चलो फिर guys, I hope you like the video and, uh, like, subscribe and comment करना मत भूलना। जितना ज़्यादा आप कमेंट करोगे उतना ज़्यादा वीडियो को अटेंशन मिलेगा एल्गोरिदम से एंड, uh, होपफुली मोर, uh, लोगों तक ये पहुंच पाएगा। Okay, thank you for watching. I hope you liked it and I will see you again tomorrow. Take care, bye bye.